मेरे अंकल का PNV में एकाउंट है और हो सकता है कि मुझे कहना पड़ जाए कि मेरे अंकल का PNV में एकाउंट था अच्छा आप लोगों को PNV का फुल फॉम पता है पंजाब नेशनल बैंक ने ये नाम था था कभी ने नाम का बोर्ट बनकर आया नहीं है फिर भी मैं आज आप लोगो नेहा नाम बताना चाहूंगा पैसा नहीं है बे अच्छ में यह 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 अरा नेहा नाम है आपको बताना चाहूंगा करेसेंटली एक बहुत ही टॉप सेट्ट की मिटिंग होई थी और स्मीटिंग को सारे प्रोफेशनल लोगों ने टेंट किया स सारे प्रोफेशनल लोगों ने और प्रोफेशनल कौन थे कोई आइडिया चोड जिब कत्रोड एतियम लूटने वाले कैस्वें लूटने वाले और इन सब का सिनियर जिन्होंने कभी एका दुखा बैंक की तीजोरी में हाथ आला है चर्चा बस एक बात पे हुई कि हमारी जिन्दगी बीद गई यही प्लैन करने में कि कि किसी बैंक का कोई एक ब्रांच लूट सकों यहां एक बंदा सब की नजरों के सामने पूरा कभ पूरा बैंक लूट कर चला गया कैसे कोई आइडिया किसी ने कहा कि प्रियंका छोपरा उसकी ब्रैंड एमबेज़र है किसी अब जो बात सबको कर्वेंसिंग लगी हो यही किसके नाम में ही मोदी है। सारे सिनियर लुटेरों की सहमती से बात यही निकली कि अपना लीडर भी कोई मोदी जैसा मोचा। फिर एक बंदे ने टेवल पर खर्या उकर हाथ उठागे र का कि भाया यहां पर कोई मोदी नाम का बंदा है क्या। दूर, बहुत दूर एक बंदे ने हाथ उठाई है। लोग उन उसे अपने कंदे पर उठाया और लाग पटक दिया। सारे सीनियर डिटेरों के सामें जसन का महौल बना नागीन डानसे जो डान सुरू हुई वो कल्लू मामा की गल्लियों से होते हुए सीला की जवानी तर चली बस सिर्फ वो नया लीडर जिसका सरने मोदी था वो परेशान था वो क्यों परेशान था यह क्लाइमेक्स है आकरी में बताऊंगा यह सब होने के बाद अब बारी थी नया लीडर की स्पीच की सारे चोर पॉकेट मार एक्साइटेड था कि अपना नया लीडर कुछ तो बताएगा अपने को नया रास्ता दिखाएगा फिर तभी एक अंदर से आवाज आई पांच मिनट तक सब पागल जियो हो निरव के लाला जियो तु हजार साला तनी लूटी के अर तनी लूटी के दो-चार बैंक लाब हो भीया बिदेश में छूपें के जोगार लगा वह भीया इसी तरह के गानों पे डांस होता रहा बस अब खुशी से सब पागल हो गयते है सब को लगा कि ये बंदा सही है फिर एक आवाज आई मित्रों फिर पांच निएट तक जसन बस वही निरव जी अओ निरव के लाला वही डांस फिर से कंटिनू अब ये नया होगी अपनी चिल परचित पुराने मोदी जी के अंदाज में अपना भासन सुरू किया अब हमारे भायबंदू किसी से उधार नहीं लेंगे एकियम से सौ के नोट सिर्फ चार नहीं लेंगे लोन पे घर या कार नहीं लेंगे और मैं आप लोगों को आज इस मंच से आस्वासन देता हूँ कि जो हम लेंगे वो हम से ये सरकार नहीं लेंगे भीर से आवाज आईए सर सर क्या क्या लेंगे हम सर सर बताइए रख्या लेंगे हम सर फिर एक ने कहा कि सर आप तो बहुत ग्यानी हो हां सर कुछ नया कीजिए सर कोशिज कीजिए कि सर हम SBI को लूट सके सर नया मोदी ओवर एक्साइटेट हो गया था और इसने इसकी ओवर एक्साइटमेंट में यह फस्ता चला गया इसने कहा नहीं हम SBI नहीं FDI लूटेंगे है अब फिर एक बंदे ने कहा कि सर FDI FDI किसे लूटेंगे सर अभी से लगा कि यह अपनी बातों में फसा जा रहा है बंदा सुधार करने की कोशिश में था लेकिन और बिगार लिया इसने का ठीक है FDI चूर देते है आरविय लूटेंगे अब सारे जेब कत्रों का इनर्जी थुरा सा डॉन हो गया था यह क्या अनाप सनाब्बा करहें बे फिर फिर भीर से आवाज आई कि सर आप थोड़ी से कंफ्यूज लग रहें सर आपनी नाम की तरह अपने आपको प्रजन कीजिए न सर इस मोदी के सर सर से पसीना आना सुरूओ गया बंदा डर गया था उसने फिर से एक बार उसी चिल पर चिल अंदाज में कहा मित्रों इस बार कोई एक्साइटेट नहीं था बैंक लूट चुके जो सिनियर थे उन्हें लगा कि भाई कुछ गरबर है इस एक सिनियर ने पूछा कि सर नाम नाम बताईएगा अपना इन्होंने जवाब दिया मोदी मोदी नाम है मेरा फिर सिनियर ने पूछा कि पूरा खुल खुलने बताईएगा अपना अब जो मैं बताने जा रहा हूं, दरसल ये क्लाइमेक्स है, इन्होंने कहा, राहुल, राहुल, जी हाँ वही राहुल, राहुल मोले, अब इसका जो हुआ, वो आप सब ग्यानी है, बस S.B.I. बचे, इस बात की खुशी में, लाइक, सेर और सब्सक्राइब, प्लीज कर दीजे, बैंक में FDV कीजे, लोन भी लीजे, कोई दिक्कत नहीं है, इस देश को चलाने के लिए एक मोदी की काफी है, थेंक्यू.